राधे राधे मित्रों, अश्विन माह के कृष्ण पक्ष का संबंध पितरों से होता है, जिसे हम पितृपक्ष कहते हैं। और ये वो समय होता है जब हम अपने पितरों को याद करते हैं, उनका श्राद्ध करते हैं, उनको प्रसन्न करते हैं। इनमें से सबसे महत्वपूर्ण तिथि अमावस्या की होती है, जिसे पितृ विसर्जन अमावस्या या mahalaya कहा जाता है। इस दिन धरती पर आए हुए पितरों को याद करके उनकी विदाई की जाती है। ऐसी मान्यता है कि अगर आप पूरे पितृपक्ष में अपने पितरों को याद नहीं कर सके तो सिर्फ अमावस्या के दिन उन्हें याद करके दान करने से और निर्धनों को भोजन कराने से पितरों को शांति मिलती है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि इस दिन जो भी दान हम करते हैं वो बहुत फलदायी होता है। साथ ही इस दिन राहु से संबंधित तमाम बाधाओं से भी मुक्ति पाई जा सकती है, क्योंकि कुंडली का राहु ही आपको पितरों के बारे में बताता है। दोस्तों, इस बार पितृ विसर्जन अमावस्या पड़ रही है 8 अक्टूबर 2018 को, यानी दिन सोमवार को। सर्वपितृ अमावस्या, जिसे mahalaya अमावस्या कहा जाता है, इस दिन जिन पितरों की तिथि आपको नहीं पता है उनके साथ ही साथ उन पितरों की का भी श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु अमावस्या तिथि, पूर्णिमा तिथि या चतुर्दशी तिथि को हुई है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि पितृपक्ष के 16 दिनों के दौरान पितृ आपके धरती पर उतरते हैं और अमावस्या के दिन उनकी विदाई की जाती है। अगर धरती पर आए गए पितरों की विधिवत विदाई की जाए और उनकी आत्मा की शांति के उपाय किए जाएं तो वे प्रसन्न होकर के जाते हैं और जब वे प्रसन्न होकर के जाते हैं तो वे आपके जीवन के सभी संकट, सभी बाधाएं अपने साथ ले जाते हैं। इस दिन उनकी विदाई कैसे करना चाहिए? इस दिन सबसे पहले सुबह स्नान करके शुद्ध मन से भोजन बनाएं। भोजन पूरी तरह से सात्विक होना चाहिए, मतलब इसमें लहसुन प्याज का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है आपको। इसमें खीर पूरी जरूर होनी चाहिए। भोजन कराने और श्राद्ध करने का समय मध्यान्ह यानी दोपहर का होना चाहिए। दोपहर में ब्राह्मण को भोजन कराने से पहले आपको पंचबलि जरूर देना है। पंचबलि यानी आपको भोजन से गाय, कुत्ते, चींटी, कौवे और देवताओं के लिए अलग हिस्सा निकालना है, यानी भोजन निकालना है। पंचबलि देने के बाद आपको हवन करना है और इतना करने के बाद आप ब्राह्मण को भोजन कराएं। ब्राह्मण को भोजन कराने के बाद श्रद्धा पूर्वक दक्षिणा देकर के उन्हें विदा करें। इसके बाद घर के सभी सदस्य एक साथ मिलकर के भोजन करें। पितरों की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करें। पितरों की विदाई के लिए जैसा कि हमने आपको बताया कि ऐसी मान्यता है कि अगर आप विधि विधान के साथ करते हैं, पूरी आस्था के साथ करते हैं, तो उन परिस्थितियों में आपके पितृ निश्चय ही प्रसन्न होकर के जाएंगे और अगर वो प्रसन्न होकर के गए तो आपके जीवन की सभी परेशानियां अपने साथ ले जाएंगे।
दोस्तों, सर्वपितृ अमावस्या जो इस साल 8 अक्टूबर 2018 को पड़ रही है, उसमें श्राद्ध करने का जो सही समय है वो तीन अलग अलग समय बताए गए हैं, तीन अलग अलग मुहूर्त बताए गए हैं, जिसमें से पहला मुहूर्त है कुतुब मुहूर्त, जो पड़ रहा है 11:45 से 12:31 तक। दूसरा मुहूर्त है रोहिणी मुहूर्त, जो पड़ रहा है 12:31 से तेरह बजकर सत्रह मिनट तक। तीसरा अपराह्न काल का मुहूर्त है जो पड़ रहा है 13:17 से 15:36 तक। तो 11:45 से लेकर के 15:36 तक का मुहूर्त श्राद्ध करने के लिए सही है। समय का अवश्य ध्यान रखें। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।